स्वास्ति मंतराले के सैक्तु सच्चिव लवागरवाले की प्रेस कॉनफरेंस प्रेस कॉनफरेंस कर कहा जी 20 देशों के साथ मिलकर वैक्सीन पर करेंगे काम 69 जिलों में पिछले 14 दिनों में कोरुना का एक भी केस नहीं लखनों में यूपी के अपर मुखे सचिव गरे अवनीश अवस्तिने की प्रेस कॉनफरेंस कहा सीम योगी आदितिनात ने लोगभवन में टीम 11 के साथ की बैठक बैठक कर कहा कोटा से लोटे सभी 10,500 बच्चों को किया जाए क्वारंटी देशवर में बढ़ा कुर्णा संक्रमितों काकडा कुल संक्रमित हुए 17,265 से जादा 600 मरीजों की हुई मौत अब तक 2,546 मरीज हुए ठीक UPKCM योगी आजितनात के पिता आनंद सिंह्ग्विस्ट का निधन दिली केमस में 89 साल की उमर में हुआ निधन काफी समय से बीमार चल रही तियानद सिंह्ग्विस्ट राडिस्तान में मौसम का बदला मेजास गुलाबी नगरी में मौसम हुआ खुशनुमा, रिम्ठिम पारिश के बाद शेहर की सड़के हुई तरवदर, खेतों में किसानों की फसले हुई बर्बाद. नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूज इंडिया और मैं हूँ आपके साथ रश्मी गुल सरेस्ट. उतरप्रदेश के सियम योगी आदितनाद के पिता आनंद सिंग विष्ट का दिली इम्स में निधन हो गया. उनके निधन पर तमाम राजनीतिक दलों ने शुक व्यक्त किया है. उतराखंड के सियम त्रवेंद सिंग रावत ने भी दुख जताते विए कहा कि उनके सामाजे कारे को पूरा प्रदेश याद करेगा. आपको बता दें कि 89 साल के आनंद सिंग विष्ट लंबे समय से भी मार चल रही थे. एक बहुत अच्छे सक्रिय सामाजी कारे करता भी थे. भारदे जन्ता पार्टी के विए हमारे वो एक मंदल के अठ्यक्स रहे हैं यमकेश्वर ब्लॉप के. पार्टी के कारे करता के नाते और उनका जो समाजी के उद्दान हैं निस्टे तरूप से उनकी याद कि वहां का समाज हमेशा करता रहेगा. यमकेश्वर काफी दूरस छेत्र है पौडी दिल्ला मुख्याले से और वहां पर उन्हें एक महाविद्या लेकी उन्हें वहां पर इस्थापना की और जिसमें आज सेक्ड़ों बच्चे वहां के पढ़ रहे हैं विसे इसका जो बेटियां हैं कई बार घर से लगों को तो कोरिना वाइरस ने जहां दुनिया भर में कहर बर पाया हुआ है तो वही इस महा मारी ने मंदी के दर्वाजे भी खोल दिये हैं जिसका असर गरीबों और किसानों पर देखने को मिल रहा है उद्राखन के उधम सिंग नगर के काशिपुर में कड़ी मशक्कत से सबजी की ब रहा तो किसानों के आगे भूके मनने के हालात प्यदा हो जाएंगे ने ने ताल में हाली में हुई भी फीशर ओलवरिस्टी ने रामकर के काश्तकारों की मुश्किलें बढ़ाती है फल पट्टी के नाम से विख्यात रामगर के फल देश के कौने-कौने में बड़े चाओ सिखा जाते हैं लेकिन इस बार अप्रेल महा में खराब होती मौसम ने साल भर हार्टोर मेहनत करकी अपनी आजिविका चलाने वाले काश्तकारों की कमर त बड़ कर रखती है अप्रेल महा में हुई भीशन उलावरस्टी ने आडू की फसल को पूरी तरह बरबाद कर दिया है उलावरस्टी से आडू के पेड़ और फलों को टैफरेना नामक बीमारी ने खराब कर दिया है जिसके जलते किसानों को बैंक का कर्ज चुकाने की चिं बड़ को नुक्सान हो गया यारों को नुक्सान हो गया शेव में फुलाई चले इसको नुक्सान हो गियों के फसल को नुक्सान हो गया काफी ओलावरस्टी मुला इस बार देखनों को मिली तो सारी फसलें को बिलकुल नुक्सान हो गया इस बार बरबारी भी काफी हुई और उला विष्टी भी काफी हुई ज़र इस बार, हर जैसे आलू लगाने में दिखते आए थी, समय भी उला विष्टी हुई, बारश के उज़े भी लग नहीं पाई फजल और आलू को भी काफी नुक्सान रहा इस बार, तो लोगों ने उसमें आलू नहीं लग पाया, तो म मटर लगा दी, मटर में भी नुक्सान काफी हो चुगा है, तो सारी फजल मटर की खतम हो चुगे हैं देवभूमी उत्राखन के विश्व प्रसेद चार धाम के कपाट खोले जाने को लेकर प्रदिश सरकार ने एक एहम निर्ण लिया है, जा उत्राखन सरकार ने बद्रिन परिवार से विचावे मर्श के बाद ये फैसला लिया किया है, तेहरी महराज ने लॉकडाउन की प्रस्तितियों का अवलोकन करते हुए फिर से मंदिर खोलने की तिथियों को अवगत कराया है, उन्होंने कहा कि 15 माई को साड़े चार बज़े प्रहते बद्रिनात मंदिर क के पट खुलेंगे, 14 माई को किदारनात के पट खुलेंगे और 5 माई को गाड़ू घड़े की जो परबरा है उसका निर्वाहन किया जाएगा, तो आता है, अब कॉरंटीन के बाद जो है 15 माई को साड़े चार बज़े बद्री विशाल जी के पट खुलेंगे और रावल ज हुए है, ऐसे में जनिता भी उनकी होसला अफजाई में कोई कसन नहीं छोड़ रही, उत्राखन के काशिपूर में इन कोरोना वारियर्स पर कहीं फूल बरसाए गए, तो कहीं पर तालिया बजा कर स्वागत किया गया, साथी पुलिस अफसरों, सहित निगम करमचारियों औ अधिकारियों को शुल उड़ा कर और फूल मालाय पहना कर स्वागत भी किया गया, इसा दरविश्वास है, तो वहीं इसे लेकर अंबाला की विधाय का सीम गया ने कहा कि फसल की खरीद फरुक्त को लेकर किसानों को किसी तरह की दिक्कत नहीं आने दी जाएगी, इसके साथी किसानों को सीहत को ध्यान में रखते विए सैनिटाइजेशन टेनल भी पंजाब का किसान भाई है तो हमने भी उपर बात भी की है कि अभी शुरुआत में हर्याना लेकिन बाद में पंजाब के साथियों का भी कोई ना कोई सिस्टम जुरूर बनवाएंगे ताँ कि उनको अनाज बेचने में दिक्कत नाए क्योंकि इस मंडी का और जिस तरह हमबाड़ा शायर मंडी है हमबाड़ा शायर मंडी में लगवग साथ प्रतिशत से पैंसर प्रतिशत किसान से किसान भाई पंजाब से आते हैं और यहां ननियोडा में भी लगवग 80% किसान भाई पंजाब से आते हैं तो दिक्कत नहीं आने दी जाएगी आज गेहों की खरीद का जो एशुबारम किया गया है और चाहे आड़ती भाई हो पिसान भाई हो चाहे कोई किसी भी तरह से किसी भी साथी को कोई दिक्कत नहीं आने दी जाएगी सरकार अनाज का एक एक दाना खरीदेगी विल्कुल ठी एक तरीके से ख्रीद होगी यह रुकिंगे छोट से ब्रेक के लिए आप देखते रहें न्यूस इंडिया प्रेके बाद एक बार फिर स्वागत आपका बढ़ते हैं अगली ख़बर की ओर कुरुशितर के अनाजमंडी में सोशल डिस्टैंसिंग का पालन नहीं किया जा रहा है दरसल पृष्यासन ने कई तरह के दावे किये थे कि अनाजमंडी में भीड नहीं लागीगी लेकिन जैसे ही अनाज मंडी में खरीत शुरू हुई वैसे ही भी लगने लगी और सोशल डिस्टेंसिंग की धरजिया उड़ने लगी वही प्रिश्वासन ने मंडी में आने वाले वहानों को सैनिटास करने की भी बात कही थी लेकिन ऐसा कुछ दिखाई नहीं दिया वही जब इस पूरे मामले पर स्थानिय विधायक और मंडी के अधिकारियों से बात की गई तो इस पूरे मामले को गोल मोल घुमाते नजर आए और कहा अभी खरीत का पहला दिन है सभी व्यवस्थाओं को दुरस्त कर लिया जाएगा में दूनों से भी सब्सक्राइब की है सुवह मेरे पास आप की आए दिन गोड़ी सी लिखत आ रही थी कि हाँ पर कुछत्रा मंडी में DFS की पर जिल करते थे एफट की परज़े नहीं दी तो हमने आपने पर पर रिक्रश करके अपर कि पर जाएा दिए मंडी में कोई किसी प्रकार की दिखत नहीं कि अ कि अपने जितने भी आरती हैने जितने के लाख़चे फसल आई है उसका तीन प्रसंट जली मुगार्त रہेगे और यह तूटी रही और मैं कहूंगा यह स्वस्यल डिश्टा पुरा द्धार रखे किसाम ने बसंतों तरिकास से थिंचा दिन पहले भी काटके रही है और वो किसान देके आ रहा है किसाम के गुड़ा गोड़्जी में दो और कुर्णा पोजिटिव केस आने के बाद जिला कलेक्टर यूडी खान ने गुड़ा गोड़्जी कस्वी का दोरा किया CMHO डॉक्टर सीयल गुर्शर के साथ कलेक्टर यूडी खान ने कुरोणा प्रभावित शेत्र की गलियों में भी पहुची और जमीनी हकीकत देखी वो अब तक कुर्णा संक्रमीत पाए गए परिवार के घर पर भी गए और निर्देश दिये कि जब तक घर को सैनिटाइज नहीं करवा दिया जाता तब तक यहाँ पर कोई ठहरी नहीं इसके लावा उन्होंने निर्देश दिये कि ऐसे संदिक दिलोग जिनका सैंपल एक से जादा बाल लिया गया है तो उनकी अंतिम रिपोर्ट जब तक नहीं आती उन्हें क्वारंटीन सेंटर में ही रखा जाए टो घर करीब-करीब खाली हैं अब वहां संक्रमण का डॉनी हैं और इसी तरह से यह भी देखा कि ओर प्रकता है तो स्वह स्वह क्या मास्क वित्रण करने के लिए इसलेम साब को बर लिया है इसी तरह से Vlog manifest कर्वानेके लिए अभी इस movie με seemed groß up together पिलिस निकाला गया जो कस्वे के मुखे बाजार सी होकर विभिन गलियों से निकला इस दोरान लोगों को संदिश दिया गया कि लोग घरों में ही रहें और लोक्डाउन का पालन करें खबर आजिस्तान के जुनुनू से है जहाँ पर कलेक्टर ने लोक्डाउन और हूम कारंटीन को तूरने वालों को के खिलाफ सक्त कारवाई करने की चेताव नी दी है तो वहीं इन पर कारवाई करने में यदि संबंदित अधिकारी कोई लापरवाही करते हैं तो उनके खिलाफ वो खुद कारवाई करेंगी जिला कलेक्टर यूडी खान ने सभी उखंड अधिकारियों और तेहसिलदारों को आदेश दिया है कि होम आईसोलेशन की पालना ना करने वाले लोगों के खिलाफ एफ आई यार दर्श की जाए जानकारी मिली है कि लोग होम आईसोलेशन में होने की बावजब भाह निकलने की कोशिश कर रहे हैं ऐसे सभी लोगों को आगा किया ज़ता है कि वो अपने घरों में रहें और घरों के भाह नहीं निकले और घरों में जब रहें तो घर के बागी सदस्यों की से अलग रहें आजिए घरों की सामने हमने स्टिकर चिपकर रखा है एंको कोज़िकर का आदेश की तामिल करते हैं और विद्टिंग के अगरख की सामने सक्षियर अगर अधिकारी इस तरह की कारवाई नहीं करेंगे तो उनके खिलाब भी कारवाई की जा सकती है और इसलिए सबी अधिकारी को नर्देशित करता हूं कि इन आधिशों की सक्ति से पालना करें धौलपुर के सेपव थाना इलाकी की गाउन नगरिया समीर माफ कीजिगा सेमरा में एक तेज साल की विवायता का शब फंदी पर लटकता मिला जिससे इलाके में सनसनी फैल गई वहीं विवायता की मौत पर परजनों में कोहरा मच गया वहीं म्रतका के पीहर पक्ष ने ससुराली जनों पर दहिश में बाइक नहीं देनी पर हत्या कारूप लगाया है हाला कि घटना की सूचना इस्थानी गिरामीर ने सेपव थाना पुलिस को दी है जिसके बाद पुलिस ने घटना इस्थल पर पहुँच का म्रतका कश्य और कबजी में लिकर पोस्ट माटम के लिए भिच दिया है अधिया थानी पर नहरी तो लगाओं में लिकर पर पहुचे जिसकी सेपों मला के रखा गया था देश में इस वक्त लॉकडाउन जा रही है तो वही जरूरत बंदों को राशन पहुचाने के लिए हर कोई मदद कर रहा है लेकिन लॉकडाउन बढ़ने के कारण कई मददूरों के पास राशन खत्म हो गया है जिसे लेकर खेतरी के श्यामपुरा भिटेरा गाउं के किसारों ने तीस क्विंटल गेहु भीट किया है साथी किसानों ने कहा कि जरूरत पड़ी तो वो और भी राशन प्रिशासन को उपलब्द करवाएंगे तो गरीब आम मजदूर किसान वर्ग ना किसान कॉम्निटी से जो विलों करते हैं श्यामपुरा भिठरा काम के लोग हैं उन्हों ने ये पैल किये जे कुछ लोग देखों जुनों ना हमारे से संबर किया तो किसाब आम इन चीजों के लिए जो गए अभी गयों का लोगों ने 30-35 में किठे किये हैं और वो परसाशन खेतरी को उन्होंने सुपरेज़गी में दिया भी तो वो लोग दिसे स्टीट बेंट रहे हैं देनीक मज़ूरी करने वाले हैं उन लोगों के लिए अम ये ज्यांसे के लिए मिल में फिसवाएंगे पुरा पेकेट तार का सहम करेगा और उन लोगों को घरकर लेजनक पकुचाने काम करेंगे में जुझनू झिले का नाम आते ही सहन को की वह तस्वीर सामनी आती है जो देश को हर मुश्किल से निकाले के लिए लगे रहते हैं देश में फिलाल कुरोना एक बड़ी मुश्किल है इसके सामने के लिए फिलाल सेना की कोई मदद नहीं ली गई है लेकिन जुझनु इसलिए में पूर्वसैनिक और छुट्टी पराय सेनिक इसके लिए जुटकए हैं और वो पुलिस का कंधी से कंधा मिलाकर साथ दी रहे हैं यह तस्वीरें हैं जुझनु के पिलानी की जहां पर सेनिकों प कि अभी डियस्वी साब और शेह साब ने बताया हम लोग हर टाइम अपने देश में जो भी मुस्किल हालाता हैं उसके लिए हम हमेशा तयार रहे हैं और इसी मकसद से आज भी हम सब एक जुट होकर के हमारे पुलिस स्टाफ जो बहुत ही कम मात्रा में उनका सायोग करने के लिए जगह जगह जहां पर भी हमारी शवाओं की आऊ सकता है उदेने के लिए हम तयार हैं पिलानी में हमारे एक सर्विसमेन हमारे एंसी सी कैड़ेट्स के साथ में मिलकर की कोरोना से लड़ने के लिए सभी ने एक साथ मिलकर काम करने करने लिए इसके लिए मैं सभी एंसी सी कैड़ेट्स और मेरे फोजी बाईयों को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ कि जो फोजी बाई देश की सेवा करने के पश्चाथ आज एक बार फिर देश की सेवा करने के लिए देश को कोरोना से बचाने के लिए आम जन को सुर्खशित करने के लिए वापस हमारे साथ कंदे से कंदा मिला कर लड़ने के लिए तियार हुए मुझे पूर्ण विश्वा से जादा से जादा फोजी भाई साथ आकर के हमारा इस छित्र को कोरोना से मुक्त करने में पूरा सयोग करेंगे साथ कंदे से कंदा मिला के खड़े हुए समस्त फोजी भाई सतायन सीचे के जवानों का दिन्यवाद देता हूँ वो इसलिए भी देता हूँ कि एक इलक्षन के अंदर हमारे एक टीम आई थी उन्होंना का कि जुंझनों में देखने लायक क्या बार गे मैं अब आपको वाउ चीज देखने को मिलेगी जो पूरे देश में कहीं नहीं मिलेगी आप उठा कि किसी भी गाउं को देखना एक शहीद की मूर्ति भी लगी आपको मिलेगी को कहीं नहीं मिलती है कोरोना मुझे विश्वास है जूंजनू का कुछ नहीं बिगार सकता जहां 65 अजार 70 अजार से भी ज्यादा एक्समेन है जहां कारगिल वार में सबसे ज्यादा शहीद देने वाला जो हमारा ये जिला है आज उसके जो सैनिक हैं पूरो सैनिक हैं वो सभ जागरुक हो चुके हैं जागरत हो चुके हैं इस सेवा का अपने वचन ले लिया है तो मुझे पूर्ण विश्वास है कि हम इन सब के साथ में मिलके औरोना को जुझनू से पूरी तरह बगाने में कामियाब होंगे चितोरगण में मार्बल मंडियों में कामकार शुरू होने के साथ ही मार्बल व्यवसायू ने अपनी फैक्टरियों को सैनिटाइजर करने का काम भी शुरू कर दिया है जिससे श्रमिकों में कुर्णा संक्रमर का कोई खत्रा ना हो राजिस्तान की प्रमुक मार्बल मंडियों में शुमार होने वाली चितोडगर मार्बल की फैक्टरियों में आवाजा ही दिखाई दिने लगी है जिसमें मार्बल मंडियों में एक बार फिर से रोनक लोटनी शुड़ हो गई है पहले दिन मार्बल फैक्टरियों में फैक्टरी मालकों ने मशीनों और मार्बल की स्लेप्स पर सैनिटाइजर का च्छड काफ किया जो 20 तारीकों जो शरकार के नौम से जिन जिन फैक्टरियों के अंदर जो स्रमिक यहीं इस्ताई रूप से दिवास कर रहे हैं उन लोगों को एक रोजगार प्राप्त करने का अउस्सर प्राप्त हुआ है हम लोग सबसे पहले तो अपनी सारी जो मशीने इतने समय से बंद पड़ी है उनको सैनिटाइज कर रहे हैं पूरी फैक्टरी को सैनिटाइज कर रहे हैं सारे स्रमीकों के तेंपरेचर टेस्टिंग के लिए हमने जो तेंपरेचर टेस्टिंग मशीन है वो मंगवाई है और पूरी फैक्ट्री को सेनिटाइज करके सारे मजबूरों को मास्क देJackie और जो हमारे नॉम्च केंदर सरकार ने दिये हैं, राज्य सरकार ने दिये हैं, उसके एकोर्डिंग हम ये प्रयास कर रहे हैं कि हमारा जो उद्योग करीब पिछले तीन सब्ता से बंद है, वो धीरे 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 करके और पूरा लाइन पे आ जाए है। जाएस लेब से एक दिर में एक हजार सेंपल की जाच का लक्ष लेकर जल्द ही दो मशीन और लगाए जाएंगी, वैजिला कलेक्टर राजेंदर फट ने पुलिसादिक्षक हरेंदर महावार के साथ मोली बंदन खोल का लेब किश्रूआत की है, वैजिला कलेक्टर कुछ जैपुर से ट्रेन होके आए हैं, कुछ अभी हमने उदरपुर बेजे हुए हैं, ट्रेनिंग ले रहे हैं, कुछ हमारे पास कंपनी वालों ने यहां भी ट्रेन किये हैं, तो जितनी हमारी अभशकता है, उस हिसाब से हमको ट्रेन स्टाफ मिलेगा, दुरा टाइम होगा, और काम इसका अच्छा जन्दा को बिलवाडा की जन्दा को अच्छा फाइदा मिलने की इसे उमीद है, बिलवाडा में आज मॉल्यकुलर लैब आटी पीसी आर की स्तापना हो चुकी है, अभी इसमें जो पहली मशीन है, वो 48 उसकी कैपसिटी है, एक साथ वो 48 टेस करती है, और ये टेस्ट धाई गंटे में करीब पूरे होते हैं, तो अगर राउंड जो क्लॉक चले तो 200 धाई सो इसके अंदर टेस्ट हो सकेंगे, हमारी दो 96 कैपसिटी की मशीन भी आ गही है, उसका इंस्टॉलेशन होना बाकी है, तो करीब करीब इस हफते में उसका इं पड़ेगा, लोगों को जादा इंदार नहीं करना पड़ेगा कारंटीन में और उसके साथ साथ और भी कहीं आसपास के जिलें उनको कोई दिक्क्त आ रही होगी तो यहां टेस्ट के लिए भेश सकेंगे, और इसके अंदर जो ये मशीन्स हैं, वो सभी मशीन्स जो है दान भी जब्त की गई, थाना प्रभारी कमरपाल सिंग ने बताया कि लोकडाउन के दोरान बाजार में शराब नहीं मिलने की कारण कुछ असमाजिक तत्वों की ओर सी आवेद रूप से शराब की तसकरी की जा रही थी, जिसे सूचना मिले पा थाना शित्र के रावतमाल तिरा पर कारवाई करजब्त किया गया बेकानेर के श्चिरी डूंगरगर उपखंड शेत्र के गाउं में मौसम ने बदलाप हुआ रुक रुक कर बारिश का दोड चला दूसरी ओर नोखा तैसील के गाउं साधासर के खेतों में बारिश के साथ उलावरस्टी से खेतों में खड़ी गेहों की फसल को बहुत नुकसान पहुचा है खेतों में अपनी पकी पकाई खेतों खेती पर बेमौसम की मार से किसानों में मायूसी चा गई राजिस्तान सरकार के ओर से मौडिफाय लोकडाउन में बूदी में लोग वहनों के साथ घर से बाहर निकलने लगे हैं जिसके बाद पुलिस नी अपनाया सक्त रुक अपनाते विए कई वहनों को जब्त किया है साथ ही लोगों को घरों में रहने की हिदायद भी दी गई है फिलाल अभीकले बस तनाय तमाम ख़बरों के लिए आप देखते रहेंगे न्यूस इंडिया पुलिस इंडिया अपनाया को जब है झाल झाल